नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. छात्रवृत्ति के लिए खिलाड़ी अब 31 अगस्त तक कर सकते हैं आवेदन। जिला खेल एवं युवा कार्यक्रम अधिकारी रामनिवास ने कहा कि हरियाणा खेल एवं युवा कार्यक्रम विभाग द्वारा साल 2021-22 के लिए खिलाड़ियों को दी जाने वाली छात्रवृत्ति के लिए आवेदन की तिथि को बढ़ाकर 31 अगस्त 2022 कर दिया गया है। विभिन्न स्तर की खेल प्रतियोगिताओं की उपलब्धियों के लिए आधार कर पात्र खिलाड़ियों को यह छात्रवृत्ति दी जानी है। पहले इस छात्रवृत्ति के लिए आवेदन की अंतिम तिथि बीस मई दो हज़ार बाईस थी, जिसे अब बढ़ाकर इकतीस अगस्त दो हज़ार बाईस कर दिया गया है। जर्नलिज्म में बनाए कैरियर, पाँच सालों में मीडिया एंड एंटरटेनमेंट सेक्टर होगा चार दशमलव तीन लाख करोड़ रुपए का, चार मिलियन से अधिक जॉब होंगी पैदा। मीडिया एंड एंटरटेनमेंट एक बहुत बड़ा सेक्टर है जिसमें television, radio, print media, film निर्माण, पब्लिक रिलेशंस और संपूर्ण डिजिटल मीडिया शामिल है। भारत में सभी मीडिया हाउस वर्तमान में तरक्की कर रहे हैं और रोजगार के बेहतरीन अवसर मुहैया करवा रहे हैं। मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म का कोर्स करने के बाद भी आप विभिन्न अखबारों, टेलीविजन चैनलों, पत्रिकाओं, रेडियो स्टेशनों, साथ साथ में फिल्मों में भी काम कर सकते हैं। इसके अलावा विज्ञापन एजेंसियों, पीआर कंपनियों और इवेंट मैनेजमेंट फार्मों में भी कैरियर बना सकते हैं। यह कहना है चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय के पत्रकारिता एवं जनसंचार विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर अमित सांगवान का। अगर आप रोजगार की संभावना से भरपूर जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन का कोर्स करना चाहते हैं तो चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय सिरसा से बीए जर्नलिज्म एवं मास कम्युनिकेशन या फिर एमए मास कम्युनिकेशन कर सकते हैं। बीए मास कम्युनिकेशन में ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि पंद्रह अगस्त दो हज़ार बाईस है। बारहवीं के बाद बैचलर कोर्स में दाखिला लेकर यह कोर्स भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी भी स्ट्रीम से बैचलर हैं तो अभी मास कम्युनिकेशन से स्नातकोत्तर यानी एमए का कोर्स यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर यूनिवर्सिटी का स्वयं का मीडिया सेंटर व रेडियो स्टेशन है, जहाँ विद्यार्थी प्रैक्टिकल एक्सपोजर हासिल कर सकते हैं। अगर आप मीडिया इंडस्ट्री में नाम कमाना चाहते हैं तो चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय आपके लिए एक बेहतर विकल्प हो सकता है। पहाड़ी इलाकों में हो रही तेज बारिश से बृहस्पतिवार सुबह यमुना नदी का जलस्तर बढ़ गया। बृहस्पतिवार सुबह हथनीकुंड बैराज से यमुना नदी में एक लाख सतासी हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया, जिसकी वजह से यमुना नदी के साथ लगते बाढ़ संभावित इलाकों में प्रशासन ने अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं यमुना नदी के साथ लगते इलाकों के लोगों का कहना है कि यदि इसी तरह से तेज बहाव जारी रहा तो यमुना नदी कभी भी उफान पर पहुंचकर बाढ़ का कारण बन सकती है। हालांकि अभी यमुना नदी खतरे के निशान से काफी कम बह रही है और फिलहाल बाढ़ का कोई खतरा नहीं है। फार्मर न्यूज, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत बीमा करवाना हुआ महंगा, फसलों की प्रीमियम राशि में की गई बढ़ोतरी। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत बीमा कंपनियां शुरू से ही अपनी मनमानी पर उतरी हुई हैं। जब से किसानों की फसलों पर प्राकृतिक मार ज्यादा पड़ी है, तब बीमा कंपनियां लगातार किसानों से ली जाने वाली प्रीमियम राशि में लगातार बढ़ोतरी कर रही हैं। साल दो हजार बीस इक्कीस से लेकर अब तीसरे साल बीमा कंपनी ने सभी फसलों की प्रीमियम राशि में बढ़ोतरी कर दी है। बता दें कि इस वर्ष नरमा धान के साथ साथ लगभग सभी फसलों में जलभराव हो गया है। किसानों के पास इकतीस जुलाई तक फसल बीमा योजना के तहत पंजीकरण की अंतिम तारीख थी। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत प्रदेश में नरमा, धान, बाजरा, गेहूं, गन्ना, सरसों, चना, सूरजमुखी, जौ इत्यादि फसलों का बीमा किया जाता है।
लंपी वायरस से जींद में दी दस्तक, कई गांवों में मामले आए सामने, पशु विभाग हुआ अलर्ट। गाय और भैंसों में लंपी वायरस संक्रामक रोग ने अब जींद जिला में भी दस्तक दे दी है। हालांकि जिला पशुपालन विभाग पहले से ही बीमारी को लेकर अलर्ट था। विभाग के उप निदेशक डॉक्टर रविंद्र हुड्डा ने कहा है कि बीमारी को लेकर पशुपालकों को घबराने की आवश्यकता नहीं है। जींद में जो मामले सामने आए हैं उसमें पशुओं को केवल दो दिन बुखार रहता है, दवा देने के बाद यह बुखार उतर जाता है, इसलिए पशुपालक इस रोग को लेकर चिंतित न हो। उन्होंने कहा कि लंपी वायरस से जहाँ पशुओं की मौत हुई है वहाँ या तो पशु बूढ़े थे या फिर उन्हें ठीक से खाने को नहीं मिल रहा था, जिसके कारण उन पशुओं की मौत हुई है। उम्मीद है कि आगामी एक सप्ताह में यह बीमारी समाप्त हो जाएगी। पशुपालक अपने पशुओं का ध्यान रखें और पशु को बुखार है तो उसे दवा दें और बढ़िया आहार दें। पशुपालन विभाग के उप निदेशक डॉक्टर रविंद्र हुड्डा ने बताया कि लंपी वायरस मक्खी मच्छर समेत दूसरे खून चूसने वाले कीड़ों से फैलता है, इसलिए पशुपालक अपने पशुओं की सेफ्टी के लिए मच्छरदानियां अवश्य प्रयोग में लाएं। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय ने दाखिलों के लिए पहली कट ऑफ जारी की। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय में बुधवार को स्नातक कोर्सों के लिए पहली कट ऑफ लिस्ट जारी कर दी गई है। लिस्ट में जिन छात्राओं के नाम आए हैं उनको तेरह तक फीस भरनी होगी। विश्वविद्यालय के निदेशक जनसंपर्क डॉक्टर रवि भूषण ने बताया कि दूसरी कट ऑफ सोलह अगस्त और तीसरी कट ऑफ बीस अगस्त को जारी की जाएगी। चौथी और अंतिम कट ऑफ चौबीस अगस्त को लगेगी। एम ए इंग्लिश इंटीग्रेटेड की ऑल इंडिया ओपन कैटेगरी की कट ऑफ की बात करें तो अधिकतम बानवे प्रतिशत और हरियाणा ओपन कैटेगरी की कट ऑफ बयासी प्रतिशत पर रही है। हुड्डा का बीजेपी जेजेपी सरकार पर तंज, मौजूदा सरकार के हाल पर पूर्व सीएम बोले, मुझे तरस आता है मेरे हाकिम की फकीरी पर। हरियाणा के पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने गुरुवार को चंडीगढ़ में कहा कि हर घर तिरंगा अभियान के तहत हरियाणा में डिपो होल्डर को झंडा बेचने के लिए कंपलसरी किया है। मेरे को समझ में नहीं आ रहा है कि डिपो होल्डर बीस रुपए कैसे झंडे के ले रहे हैं। प्रदेश पर सवा तीन लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का कर्जा है, ऐसे तो झंडा बेचने से कर्जा नहीं उतर सकता, यह निंदनीय है। हुड्डा ने हरियाणा की बीजेपी जेजेपी सरकार पर शेरो शायरी में तंज कसते हुए कहा, मुझे तरस आता है मेरे हाकिम की फकीरी पर, जो गरीबों से इनके पसीने की कमाई मांगे। कांग्रेस नेता ने कहा कि आजाद भारत में झंडा सबको लगाना चाहिए, लेकिन हरियाणा पर कर्ज में बढ़ रहा है। भ्रष्टाचार खूब चरम सीमा पर है, इसकी पोल खुद सत्ता में बैठी पार्टियों के विधायक खोल रहे हैं। प्रदेश में अड़तीस हजार टीचरों के पद खाली है, लोगों को प्राइवेट स्कूलों में पढ़ने के लिए मजबूर किया जा रहा है। हरियाणा में सबसे ज्यादा बेरोजगारी है, प्रदेश के खेत पानी में डूबे हैं। इस मौके पर पूर्व मंत्री गीता भुक्कल ने विपक्ष के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा व उपनेता आफ्ताब अहमद को राखी बांधी। भुक्कल ने उनकी लंबी आयु की कामना की। देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति बने जगदीप धनखड़, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दिलाई शपथ, मोदी शाह रहे मौजूद। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने गुरुवार को जगदीप धनखड़ को चौदहवें उपराष्ट्रपति के रूप में शपथ दिलाई। राष्ट्रपति भवन में एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने पद एवं गोपनीयता की शपथ ली। इस मौके पर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री श्री अमित शाह समेत कई बड़े नेता मौजूद रहे। छह अगस्त को वे उपराष्ट्रपति के चुनाव में धनखड़ ने विपक्ष के उम्मीदवार मार्गरेट अल्वा को हराया था। धनखड़ को कुल सात सौ पच्चीस में से पाँच सौ अट्ठाईस वोट मिले थे, जबकि अल्वा को एक सौ बयासी वोट मिले थे। भारत के उपराष्ट्रपति उच्च सदन राज्यसभा के पदेन सभापति भी होते हैं, यानी राज्यसभा की कार्रवाई चलाने का जिम्मा भी उन पर ही होता है। धनखड़ का कार्यकाल 10 अगस्त 2027 तक का होगा। 18 मई उन्नीस सौ इक्यावन को झुंझुनू जिले में साधारण किसान परिवार में पैदा हुए जगदीप धनखड़ की शुरुआती शिक्षा गांव में हुई। 70 साल के जगदीप धनखड़ को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 30 जुलाई दो को बंगाल का अट्ठाईसवां राज्यपाल नियुक्त किया था। वे उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ इक्यानवे तक राजस्थान के झुंझुनू से लोकसभा सांसद रहे। उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ इक्यानवे तक वीपी सिंह और चंद्रशेखर की सरकार में केंद्रीय मंत्री भी रहे। जम्मू कश्मीर और हिमाचल में बादल फटने से चार की मौत, महाराष्ट्र में भारी बारिश का अलर्ट, कुल्लू में दस दुकानें बही। देश के कई राज्यों में लगातार हो रही बारिश से हालात बिगड़े हुए हैं। जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में गुरुवार को बादल फट गया। इससे दोनों जगहों दो दो लोगों की मौत हो गई है। मौसम विभाग का अनुमान है कि महाराष्ट्र में अभी चार से पाँच दिन तक बारिश का दौर नहीं थमेगा। इसमें पालघर, रत्नागिरी, नासिक, कोल्हापुर, सतारा, अकोला, अमरावती, बुल्ढाना, गोंदिया, चंद्रपुर, नागपुर, वर्धा, वाशिम और यवतमाल शामिल है। वहीं राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और बिहार में हल्की बारिश के आसार जताए गए हैं। वहीं उत्तराखंड में तेज बारिश के चलते ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं उड़ीसा, छत्तीसगढ़, विदर्भ, गुजरात, कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र और तेलंगाना में भारी बारिश का अनुमान लगाया गया है। जम्मू कश्मीर के रामबन में गुरुवार को बादल फट गया, इसमें दो लोगों की मौत हो गई है। लैंडस्लाइड और पत्थर गिरने से नेशनल हाईवे पर वाहनों की आवाजाही थम गई है। प्रशासन ने पहले ही तेज बारिश की चेतावनी जारी की थी। उधर दूसरी तरफ राजस्थान में पिछले दो दिनों से जबरदस्त बारिश हो रही है। विभाग ने बारह अगस्त को अजमेर, अलवर, बांसवाड़ा, भरतपुर, भीलवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, दौसा, डूंगरपुर समेत सत्रह जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। मध्य प्रदेश के कई जिलों में अगले तीन से चार दिन तेज बारिश होगी। वहीं झारखंड के अलग अलग इलाकों में अगले पांच दिनों तक मध्यम से भारी बारिश का अनुमान जताया गया है। अगले महीने पाक पीएम से मिल सकते हैं PM Modi. एससीओ सम्मेलन में शामिल होंगे दोनों नेता। उज्बेकिस्तान में 15 से 16 सितंबर को होगी बैठक। अगले महीने भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और पाकिस्तानी पीएम शहबाज शरीफ की मुलाकात हो सकती है। राजनयिक सूत्रों के मुताबिक उज्बेकिस्तान में 15 से 16 सितंबर को शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ का सम्मेलन आयोजित होने जा रहा है। इस दौरान भारत और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री सहित चीन, रूस और ईरान के राष्ट्रपति भी शामिल होंगे। उज्बेकिस्तान के समरकंद में शंघाई सहयोग संगठन की मीटिंग में दोनों देशों के पीएम मिल सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक छह साल में यह पहली बार है जब दोनों देशों के प्रधानमंत्री एक छत के नीचे मौजूद होंगे। PM Modi और पाकिस्तान के पीएम शहबाज शरीफ की इस बैठक में क्या मुद्दे होंगे, दोनों देशों के बीच फिर से बातचीत का सिलसिला शुरू हो जाएगा, इसे लेकर अभी कोई जानकारी सामने नहीं आई है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।